हेलो गाइस, अभी कुछ दिन पहले एक कमेंट आता है जिसमें मुझे ये कहा जाता है कि तुम ट्रेड लिए होते तो आज तुम्हें लॉस हुआ होता, लॉस हुआ होता तो तुम किसी कोने में बैठ के रो रहे होते, और रो रहे होते तो तुम आज वीडियो नहीं बना रहे होते। जिससे उन्होंने एक ऑब्जर्वेशन करते हुए एक कंक्लूजन ये निकाला कि मैं ट्रेड नहीं लेता हूं। देखिए, मैं एज अ Professional Trader ये ऐसे कमेंट्स को रिप्लाई कभी नहीं देता हूं, लेकिन फिर मैंने थोड़ा सा दिमाग लगाया, उसके बाद मुझे ये समझ में आया ये सिर्फ निगेटिव कमेंट ही नहीं है बल्कि ये जीवन की सच्चाई है। किसके जीवन की? एक beginner trader के जीवन की यही सच्चाई है कि वो ट्रेड लेने आता है, वो ट्रेड लेता है, उसे लॉस होता है, वो रोता रहता है, परेशान होता है। रोना लिटरल टर्म्स में नहीं बट परेशान हो जाता है, और परेशानी के बाद वो कुछ भी काम करने की कोशिश नहीं करता। तो यहाँ पे ये beginner trader की एक सच्चाई भी है। एक Professional Trader अलग हो जाता है, लेकिन एक beginner trader ऐसे ही जीवन बिता रहा होता है। तो मैं आज आपको यहाँ पे कुछ ऐसी बातें बताऊंगा जो एज अ Professional Trader मैं करता हूं, जो कि रिटेल ट्रेडर से अलग हैं, और इसी कारण मैं अपने जीवन में प्रोफेशनली ट्रेडिंग करके पैसा कमा पा रहा हूं। मैं यूट्यूब से पैसा नहीं कमा पा रहा हूं। अगर आप मानिए ना मानिए, अभी कल, कल की ही बात है कि यूट्यूब ने मेरे चैनल पे ज्वाइन का, वो मोनेटाइजेशन के ज्वाइन का बटन, जिसमें आप मेंबरशिप करके ज्वाइन कर सकते हैं और मुझे कुछ पैसे दे सकते हैं ऐसे डोनेशन और व्हाटएवर, तो कल जाके एक साल बाद जाके तो मेरा यूट्यूब चैनल प्रॉपरली मोनेटाइज हो रहा है। तो आप सोच रहे हैं मैं यूट्यूब करके पैसे कमा रहा हूं, कोई पैसे मैं यूट्यूब करके पैसे नहीं कमा रहा हूं। सच्चाई ये है कि जो भी मेरा खर्चा पानी चार साल से पांच साल से चल रहा है, मेरी पत्नी है, मेरे बच्चे हैं, मैं कैसे पाल रहा हूं? ट्रेडिंग करके ही पाल रहा हूं। अब मैं लोगों को इंसेंटिवाइज करने की कोशिश कर रहा हूं कि भैया किसी तरीके से अगर सीखना है तो सीख लीजिए, नहीं सीखना है तो कोई बात नहीं। लेकिन बात यहां यह है कि एज अ रिटेल ट्रेडर आप कुछ गलतियां करते हैं और उन गलतियों को मैं सुधरवाने की आपकी कोशिश करूंगा। यहाँ पे छोटे-छोटे कुछ पॉइंट्स हैं जो मैं करता हूं और आपको आगे आने वाले दिनों में करने पड़ेंगे। अभी हो सकता है लगे कि ये क्या बता रहे हैं, ऐसे थोड़ी ना होती है ट्रेडिंग, लेकिन सच्चाई यही है कि ऐसे ही होती है ट्रेडिंग। नंबर वन पॉइंट जो आपका इन्होंने बताया, जो भैया जी ने कमेंट किया, उन्हीं के लिए मैं बता दे रहा हूं। देखिए, मैं डेली का लॉस ऑलरेडी दिमाग में लेके आता हूं। मैंने ये बात हर व्यक्ति को, हर व्यक्ति को जो भी मुझसे जुड़ा हुआ है उसको मैं बताता आया हूं। अपने लिए भी यही इंप्लीमेंट करता हूं कि मैं डेली का मैक्सिमम लॉस ऑलरेडी डिसाइड करके आता हूं कि भैया मुझे आज इतना लॉस लेना है। आपको ये लग सकता है कि मुझे चार दिन लॉस हो जाएगा, आपको उदासी हो सकती है, आप दुखी हो सकते हैं, लेकिन मैं दुखी नहीं होता हूं, क्योंकि मैं जब ट्रेडिंग करने आता हूं तो मुझे पता होता है कि मैं आज बीस हजार, पच्चीस हजार, तीस हजार रुपए देने आ रहा हूं मार्केट को। वो रिस्क मुझे मालूम है और उतना रिस्क मार्केट जब दे देता है, मुझे लॉस मिल जाता है, मैं ट्रेडिंग बंद कर देता हूं। उसके लिए मैं तैयार होके आता हूं, उसमें मैं रोऊंगा नहीं, क्योंकि मैं ऑलरेडी तैयार होके आया हूं कि मुझे बीस हजार रुपए का लॉस लेना है। आप लेके आते हैं पांच हजार रुपए का लॉस, लेकिन मैं गारंटीड तौर पे कह सकता हूं नब्बे परसेंट ऑफ द टाइम आप पांच हजार रुपए का लॉस नहीं लेते हैं। आप उसी दिन दस हजार का लॉस लेंगे, आप उसी दिन पंद्रह हजार का लॉस लेंगे और फिर बैठ के उदास होंगे। मैं डिसाइड करके आता हूं कि मुझे बीस हजार रुपए का लॉस देना है। अगर मार्केट मुझे बीस हजार एक सौ रुपए का लॉस दे देता है, मैं निकाल देता हूं, उसके बाद ट्रेडिंग नहीं करता हूं, मुझे रिकवरी नहीं करनी है।
आप क्या करते हैं कि आप जब बीस हजार रुपए का लॉस डिसाइड करके आए हैं, उसके बाद जब लॉस मिल जाता है तो आप सुकून से बैठ नहीं पाते हैं। मेरे और आपके में अंतर इतना सा है कि मैं जो लॉस लेके आया हूं मार्केट में, मार्केट अगर वो ले जाता है मुझसे तो मैं चुपचाप बैठ जाता हूं, जिसके कारण मुझे रोना नहीं आता है, जिसके कारण मैं परेशान नहीं होता हूं। मार्केट है, डेली डेली प्रॉफिट नहीं होता है। अगर आपको लगता है कि ढाई सौ साल में ढाई सौ दिन होते हैं ट्रेडिंग के, उसमें से कोई दो सौ चालीस दिन प्रॉफिट बना रहा है, झूठ है। मैं तो मानता हूं कि सौ दिन प्रॉफिट बना के दिखाइए, बस वन इज टू टू का रिस्क रिवॉर्ड रेशियो रख के ढाई सौ में से सौ दिन का प्रॉफिट बना के दिखाइए, आप प्रॉफिटेबल हो जाएंगे। नहीं कर पाते हैं आप, क्योंकि आपको इन डेढ़ सौ दिन लॉस लेना आता ही नहीं है। आप सोचते हैं मैं हर दिन प्रॉफिट करने आ रहा हूं, हर दिन मेरी एनालिसिस सही होनी चाहिए, तभी तो मैं प्रॉफिटेबल बनूंगा। गलत भावना है, गलत सोच है, कृपया करके ये सारी सोच को हटा दीजिए। आपको फोकस ये करना है कि जितना लॉस देने आए हैं मार्केट उतना लॉस दे दे, चुपचाप उस दिन की ट्रेडिंग बंद कर दीजिए। मेरे और आपके में अंतर यही है कि मुझे जितना मैं मान के आया हूं कि लॉस देना है उतना दे देता हूं, तीन दिन, चार दिन, पांच दिन, छह दिन, जितना भी लेना है ले लो, मेरे को फर्क नहीं पड़ता है। क्यों? क्योंकि मुझे मालूम है कि मैं इतना ही लॉस देने आ रहा हूं, उतना ही लॉस देके जा रहा हूं। आप जितना देने आते हैं उसका तीन गुना मार्केट को देके जाते हैं और फिर उदास होते हैं और फिर सोचते हैं कि आपके तरीके से ही पूरी दुनिया ट्रेडिंग करके रो रही है। नहीं, प्रोफेशनल ट्रेडर इस तरीके से नहीं रोता है, क्योंकि उसको पता है कि ये तो चलता रहेगा, ये एक साइकिल है, ऊपर नीचे तो मार्केट करेगा और आपको लॉस और प्रॉफिट होता रहेगा। नंबर टू पॉइंट इसी से मिलता जुलता ये है कि आप सोचते हैं कि ढाई सौ दिन होते हैं ट्रेडिंग के लिए, ढाई सौ दिन ट्रेडिंग के होते हैं और ढाई सौ दिन में से हर दिन आप दस दस ट्रेड लेते हैं, आप दस दस ट्रेड लेते हैं और यही एक्सपेक्ट करते हैं पूरे दुनिया से कि हर व्यक्ति दस ट्रेड, बीस ट्रेड नौ बजे से लेकर तीन बजे तक बैठा हुआ ट्रेडिंग करने के लिए। नहीं, मैं अपनी बात बता रहा हूं और मेरे बेसिस पे समझने की कोशिश कीजिएगा कि हर प्रोफेशनल ट्रेडर कैसे ट्रेड लेता है। मैं नौ बजे आता हूं, मैंने ट्रेड में एंट्री की, मुझे अगर सवा नौ बजे मैंने एंट्री की, मुझे साढ़े नौ बजे मेरा फुलफिलमेंट ऑफ टारगेट मिल जाता है। मैं चुपचाप कंप्यूटर को बंद कर देता हूं पूरे दिन, या मार्केट को अगर देखने का मन कर रहा है तो देखूंगा, वरना चिल करूंगा। आप क्या करते हैं, आपको पहले ट्रेड में प्रॉफिट होता है ना, आप बैठे रहते हैं, आप साढ़े नौ पे भी बैठेंगे, आप साढ़े बारह पे भी बैठेंगे, आप तीन बजे भी बैठे रहेंगे, क्योंकि आपको ट्रेड नहीं करना है, आपको गैम्बलिंग की लत है, आपको सट्टा करना है, आपको वो हार्मोन्स को ना अच्छा फील करवाना है। जैसे कोई नशा होता है ना, आपको नशा है ट्रेडिंग का, मुझे नशा नहीं है ट्रेडिंग का, मेरे लिए जरिया है पैसे कमाने का, घर चलाने का।
तो मुझे जैसे ही प्रॉफिट मिल जाता है मैं बंद कर देता हूं। आपके अंदर क्या है? आपके अंदर ये है, अरे भाई पांच हजार रुपए मिल गए, पचास हजार रुपए पे पांच हजार रुपए मिल गए, चलो पांच हजार को दस हजार बनेंगे। मैं ऐसे नहीं सोचता हूं। मुझे कंप्यूटर के सामने बैठ के अपनी आंखों के नीचे नीचे गड्ढे कराने का कोई शौक नहीं है। मैं करा चुका, मेहनत कर चुका। आपको शौक है, आपको आंखों के नीचे गड्ढे कराने का भी शौक है, आपको उदास होने का भी शौक है, और आपको प्रॉफिट को लॉस में कन्वर्ट करने का भी शौक है। इसीलिए तो आप बैठे रहते हैं, इसीलिए तो आप प्रॉफिट करने के बाद, पहले ट्रेड में प्रॉफिट करने के बाद भी बैठे रहेंगे कि इस ट्रेड को और बढ़ाना है और बढ़ाना है। पहली गलती ये कि जब लॉस लेने आए थे पांच हजार का, पांच हजार का लॉस जब मिल चुका है तो उसके बाद निकलेंगे नहीं, क्योंकि रिकवर करना है भाई, आज ही तो रिकवर करेंगे। तो ये गलती। अब दूसरी गलती ये है, पहले तो फियर हो गए, पहले तो ग्रीड है, ये दोनों सिचुएशन में ग्रीड है। पहले तो प्रॉफिट में क्लोज करना है और यहां जब प्रॉफिट मिल चुका है तो और प्रॉफिट करना है। तो ये सारी भावनाएं ना मेरे अंदर नहीं आती हैं। एज अ Professional Trader आपको ये भावनाएं डेवलप करनी पड़ेंगी कि एक बार प्रॉफिट मिल गया तो ठीक है, अगर रिस्क लेना है तो इस पांच हजार पे बीस परसेंट का रिस्क ले लीजिए, मतलब एक हजार का स्टॉप लॉस लगाइए, एक हजार पे देखिए अगर फिर से पांच हजार बन जाता है वेरी गुड, नहीं बनता है तो एक हजार और मतलब चार हजार एटलीस्ट घर ले जाइए। आप नहीं ले जाते हैं, आप पांच हजार का प्रॉफिट लिए ना, अब आप सोचेंगे कि एक बार चार हजार का स्टॉप लॉस हिट हुआ तो फिर सोचेंगे अरे यार पांच हजार तो मिल रहा था, एटलीस्ट तो पांच हजार लेके जाएं। उसके चक्कर में आप माइनस टेन थाउजेंड पे निकलेंगे। ये आपकी गलती है, मेरी गलती नहीं है। आप इसी नजरिए से पूरे दुनिया को देखते हैं। आप सवा नौ बजे बैठे हैं, आप ढाई बजे तक ट्रेड लिए जा रहे हैं, लिए जा रहे हैं, लिए जा रहे हैं, लिए जा रहे हैं। आप सोच रहे हैं पूरी दुनिया इस तरीके से ट्रेड लेती है, नहीं लेती है पूरी दुनिया इस तरीके से ट्रेड। एक Professional Trader आया, मार्केट में सेटअप दिखा, पंद्रह मिनट का ट्रेड लिया, पंद्रह मिनट में प्रॉफिट हुआ, वेल एंड गुड। प्रॉफिट नहीं हुआ, लॉस हो गया, उसको मैक्स एसएल मिल गया, मैक्स एसएल बीस हजार का था, उसको बीस हजार रुपए माइनस में मिल गए, वो निकल गया, उसकी छुट्टी। अब मार्केट दस परसेंट हिल जाए, मैं बार बार कहता हूं, आपको जो ट्रेड एग्जीक्यूट करना था आपने कर दिया, उसके बाद मार्केट कहीं भी जाए आपको उससे क्या मतलब है। आप बैठ के होल्ड करके बैठे रहते हैं, आप न्यूज चैनल खोल के बैठे रहते हैं, आप ये सोचते रहते हैं कि मार्केट अरे इतना बड़ा मूव आ गया है, चलो ट्रेड ले लेते हैं, चलो प्रॉफिट निकाल लेते हैं। ऐसे थोड़ी ना होती है ट्रेडिंग, ऐसे थोड़ी ना होती है ट्रेडिंग। जब मन कर रहा है तब वहां पे ट्रेड ले ले रहे हैं, जब मार्केट कोई नया सेटअप दिख रहा है मार्केट में ट्रेड ले लिए। डिसाइड करके आइए। मैं बता देता हूं, ढाई सौ दिन होते हैं साल में, ढाई सौ दिन, उसमें से दो सौ दिन के लगभग मैं सिर्फ दिन में एक ट्रेड लेता हूं। आपके अंदर ये भावना आ ही नहीं पाएगी कि आप दिन में एक ट्रेड ले पाए। जिसके अंदर आ रही है आप सही राह पे चल दिए हैं, जिसके अंदर एक ट्रेड लेने की भावना आ रही है वो सही राह पे अग्रसर है। आप क्या करते हैं, दस ट्रेड लेते हैं, बीस ट्रेड लेते हैं और सोचते हैं पूरी दुनिया दस बीस ट्रेड लेने बैठी हुई है, कोई नहीं ले रहा है, कोई समझदार ट्रेडर दस बीस ट्रेड नहीं ले रहा है। किसी भी ट्रेडर को, किसी भी Professional Trader को उठा लीजिए, मेरी बात मत कीजिए, किसी भी बड़े ट्रेडर जिस पे भरोसा करते हैं ना, जो जिस जो बड़ी बड़ी बातें करता है, जो लाख लाख रुपए दिखाता है, उसके पास जाके पूछिए भैया कितने ट्रेड लेते हो दिन में, वो भी बताएगा दो से तीन मैक्सिमम। बड़े बड़े ट्रेडर जिनको आप पूछते हैं वो भी दो से तीन ट्रेड ही लेते हैं।
और आप कह रहे हैं कि मैं तो दस ट्रेड लेता हूं। तो ये आदत डालिए, पहले ट्रेड में अगर मुझे प्रॉफिट हो जाता है, मैं तो अपनी बात बता देता हूं, पहले ट्रेड में मुझे प्रॉफिट हुआ, मैं आगे कोई ट्रेड नहीं लेता हूं, मैं अपना प्रॉफिट घर ले जाता हूं, मुझे और बढ़ाने की इच्छा ही नहीं होती है। पता नहीं क्यों नहीं होती है, शायद आदतों के कारण हुआ है, शायद हैबिट्स मैंने बता, बनाया है, शायद डिसिप्लिन के कारण हुआ, लेकिन पहले ट्रेड में प्रॉफिट बंद। अब मार्केट कहीं भी चला जाए, तो कल परसों की ही बात है, मैं आपको बताता हूं, मार्केट ऐसे, मैंने कहा था मार्केट बुलिश होगा, मार्केट बुलिश हुआ, मुझे प्रॉफिट मिल गया, मुझे प्रॉफिट मिल गया। अब मार्केट यहां कंसोलिडेट कर रहा है और फिर रिवर्स करके इतना नीचे गिर रहा है, मुझे कोई फर्क नहीं पड़ रहा है, मार्केट कहीं भी जाए भाई, मार्केट बीस परसेंट बढ़े, पांच परसेंट बढ़े, दस परसेंट गिरे, मुझे क्या मतलब है, मुझे प्रॉफिट निकालने से मतलब था ना कि मार्केट के मूवमेंट से मतलब था। सेकंड हाफ में मैंने एनालिसिस की थी मार्केट पहले ऊपर जाएगा, मार्केट ऊपर गया, मैंने प्रॉफिट निकाल दिया, छुट्टी। अब भाई यहां पे आप कह रहे हैं कि मार्केट रिवर्स कर गया, हमने रिवर्सल का तो प्लान नहीं किया था, हम तो ऊपर की तरफ सोचे थे। अरे ऊपर की तरफ सोचे थे तो प्रॉफिट क्यों नहीं निकाले? आप यही तो गलती करते हैं, प्रॉफिट नहीं निकालते हैं, प्रॉफिट पता नहीं क्यों होल्ड करके बैठे रहते हैं, इसलिए बैठे रहते हैं क्योंकि जो आपने डिसाइड करके आए थे कि पांच हजार रुपए का मुझे प्रॉफिट करना है, जब वो पांच हजार रुपए अचीव हो जाता है तो आप सोचते हैं कि दस हजार तक जाएगा। क्यों जाएगा दस हजार तक? क्यों आया लालच, क्यों आया ग्रीड? आप ग्रीड के कारण ही तो हार रहे हैं, ग्रीड के कारण ही हार रहे हैं। तो ये ग्रीड हटाइए अपने दिमाग से। ये सारी बातें हैं जो आपको दिमाग में रखनी होती हैं। तीसरा पॉइंट, तीसरा पॉइंट ये है, मान के चलिए कि मैं जब भी ट्रेड करने आता हूं तो मैं ये सोच के नहीं आता हूं कि आज मुझे करोड़पति बनना है। आप यही सोच के आते हैं, आप यही सोच के आते हैं किसी भी ट्रेड में कि मुझे आज ही करोड़पति बनना है। मैं ये सोच के नहीं आता हूं। मैंने जैसे कहा, मेरा डिसाइडेड था कि मुझे पचास हजार रुपए इस ट्रेड में लेना है, मुझे मिल जाता है। अब नौ बज के पंद्रह मिनट पे ट्रेड लेने के बाद नौ बीस पे मिले या नौ तीस पे मैंने एंट्री की है, ग्यारह बजे मिले। जब मिलेगा मैं चुपचाप एंट्री करने के बाद एग्जिट कर दूंगा और छुट्टी मनाऊंगा। आप यहां पे छुट्टी नहीं मनाते हैं, आप सोचते हैं कि जाने दो और जाने दो और जाने दो, देखा जाएगा देखा जाएगा, और एक ट्रेड में प्रॉफिट हो भी जाता है तो फिर अगले ट्रेड में बैठे रहते हैं कि भैया मुझे और प्रॉफिट करना है और प्रॉफिट करना है, और और प्रॉफिट के चक्कर में आपको होता रहता है लॉस। तो इसलिए इन सब बातों का ध्यान रखिए, ये सारी बातें बहुत इंपॉर्टेंट हैं। क्यों? क्योंकि आज नहीं तो कल अगर आप प्रोफेशनली ट्रेडिंग को एक्सेप्ट करेंगे तो आपको ये सारी बातें समझ में आएंगी कि दस बीस ट्रेड लेके पूरे दिन बैठे रहने से, मैं पूरे दिन नहीं बैठता हूं भैया, आप बैठते होंगे क्योंकि आपके पास समय है, आपको एनर्जी है, मैं इंटरेस्टेड ही नहीं हूं, मुझे स्टॉक मार्केट का चार्ट देखने में अब इंटरेस्ट है ही नहीं, आपको समझना पड़ेगा। मैं बार बार बोलता हूं, for me trading has become boring. आपको एक्साइटमेंट देती है, मुझे ट्रेडिंग बोरिंग लगती है। मैं सुबह बैठता हूं, वही काम, वही घिसी पिटी चीजें रिपीट मोड में करता हूं, सो that मुझे क्या मिले, थोड़ा सा पैसा मिल जाए, थोड़ा सा पैसा मिल जाता है, मैं खुश हो जाता हूं। मुझे कोई नया एक्साइटमेंट नहीं चाहिए, नया इंडिकेटर लगा के मैं नए तरीके से ट्रेड करने की कोशिश कर ही नहीं रहा हूं। वो आपको चाहिए भैया, और इसीलिए तो आप पैसे कमाना है, क्योंकि हर दिन आपको नया तरीका चाहिए। आप सट्टा बाजारी कर रहे हैं, आप गलत कर रहे हैं। आपको जब गैम्बलिंग की लत छूटेगी और आप ट्रेडिंग करना शुरू करेंगे तो 9 बजे बैठे हैं, आप डिसाइड कर लेंगे भैया 11 बजे तक ट्रेड मिलेगा तो ले लूंगा, नहीं मिलेगा छोड़ दूंगा, बंद कर दूंगा, मुझे एक्साइटमेंट नहीं होता। मार्केट ऊपर गया 2%, वहां से 10%, 8% नीचे गिर गया, पूरे दिन मार्केट 10% का मूव दे दिया, मुझे एक्साइटमेंट नहीं होती है। तीसरी चीज और चौथी, चौथा पॉइंट ये है कि एज अ टेक्निकल ट्रेडर, ये भी बहुत लोग सवाल पूछते हैं कि आप न्यूज नहीं देखते, आपने न्यूज के बारे में नहीं बताया कि मार्केट में ये रशिया यूक्रेन हो गया और ये पता नहीं क्या क्या हो गया। मैं आपको एक बात बताता हूं, ध्यान से सुनिएगा। न्यूज चैनल मैं सिर्फ किसी भी तरीके का बिजनेस न्यूज चैनल हो या हमारे इंडियन मीडिया के बारे में बात हो रही है, मैं किसी भी तरीके का न्यूज चैनल अपने परिवार के साथ सिर्फ और सिर्फ एंटरटेनमेंट पर्पसेस के लिए देखता हूं, हंसी मजाक के लिए, क्योंकि न्यूज हमारे इंडियन मीडिया की क्रेडिबिलिटी जीरो हो चुकी है। आपके लिए नहीं होगी, मैं समझ सकता हूं, क्योंकि वो केटर करते हैं, वो एक ग्रुप को पकड़ते हैं और उनको ही केटर करने की कोशिश करते हैं, उनके बड़ाई बड़ाई बड़ाई, अच्छाई अच्छाई अच्छाई, दूसरे ग्रुप की बुराई बुराई बुराई। इंडियन मीडिया यही कर रहा है। और दूसरी तरफ बिजनेस वाले, बिजनेस वाले ये करते हैं कि मार्केट 2%, मैं बता रहा हूं, कल, कल या परसों की बात है, जब मार्केट इतना तेजी से ऊपर गया था, गिरने के पहले 12-12 बजे जाके न्यूज चैनल का रिपीट टेलीकास्ट देखिएगा, वो कहानी सुना रहे होंगे, अरे ये हुआ था इसलिए मार्केट ऊपर गया, ये हुआ था इसलिए मार्केट ऊपर गया, ये हुआ था मार्केट इसलिए ऊपर गया, मार्केट इज सुपर बुलिश। यहां पे सुपर बुलिश थे न्यूज चैनल वाले, and they had their reasons also, उनके पास रीजंस भी मौजूद थे कि इसलिए गया है। थोड़ी देर के बाद मार्केट ठीक उसका ऑपोजिट 2% गिर जाता है नीचे। इस समय 3 बजे के लगभग वही रिपीट टेलीकास्ट, वही न्यूज चैनल, वही एंकर, जाके देख लीजिए, वो आपको उसका भी रिजल्ट कोई ना कोई रिपोर्ट कार्ड दे देगा कि क्यों ऐसा हुआ। वो कहेगा रशिया यूक्रेन में वॉर हुआ था। मेरे को हंसी आती है इन सब चीजों को डिस्कस करते हुए, because they are so stupid and they make a fool out of you. वो लोग तो बेवकूफ हैं ही और आपको बहुत बढ़िया से बेवकूफ बनाते हैं। वो सोचते हैं कि आपको ये बातें बताएंगे और आपको भरोसा हो जाएगा, एक्चुअली आपको हो भी जाता है। मैंने 3-4 साल में कभी न्यूज चैनल को ढंग से सीरियसली लिया ही नहीं। दे हैव द रीजंस कि मार्केट नीचे गिरा है इस कारण गिरा है, मार्केट ऊपर चढ़ा है इस कारण चढ़ा है। तो भैया आज से अभी से अगर Professional Trader बनना है और टेक्निकल ट्रेडर बनना है, अगर इन सब चीजों पे डिस्कस करके आपको इन सब चीजों के बेसिस पे ट्रेड लेना है, ले, लेते रहिए। लेकिन अगर PRICE ACTION और इंडिकेटर के बेस पे ट्रेड ले रहे हैं तो ये सब चीजों को ना साइडलाइन कीजिए। ये न्यूज चैनल वाले जो रशिया यूक्रेन का वॉर हो गया, ये चाइना में ये हो गया, यहाँ रेट कट हो गया इसलिए मार्केट नीचे गिर गया, भाई साहब उन लोगों का काम है बेवकूफ बनाना, वो बेवकूफ बनाते रहेंगे, कोई ना कोई रीजन आपको देते रहेंगे कि इसलिए हुआ है। तो एंटरटेनमेंट पर्पसेस के लिए, हंसी मजाक करने के लिए, थोड़ा लाइट मूड करने के लिए आपको न्यूज चैनल लगा के देखना है, उनकी बातें सुननी है, उनके डिबेट सुनने हैं, एक दूसरे के ऊपर वो लोग गाली गलौज कर रहे हैं वो सब देखना है, जूता फेंक रहे हैं वो सब देखना है, आप देख लीजिए, वो एंटरटेनमेंट हो जाएगा। लेकिन उसको सीरियसली मत लेने लग जाइएगा। सीरियसली लेना है तो अपने एनालिसिस पे भरोसा करना शुरू कीजिए और डिसिप्लिन लाइए इन सब चीजों की कि दिन में एक या दो ही ट्रेड लेंगे, दिन में एक दो ट्रेड लेंगे, स्टॉप लॉस अपना पहले से फिक्स रखेंगे, प्रॉफिट अपना पहले से फिक्स रखेंगे, नंबर ऑफ ट्रेड बढ़ाएंगे नहीं ग्रीड के कारण। जैसे ही ट्रेड अगर ऊपर स्टॉप लॉस दे देगा या प्रॉफिट दे देगा, एक्साइटमेंट के चलते बहुत खुश नहीं हो जाएंगे या बहुत दुखी नहीं हो जाएंगे। ये सारी बातों का ध्यान रखेंगे और न्यूज चैनल को दरकिनार करते हुए टेक्निकल एनालिसिस और अपने एनालिसिस पे फोकस करेंगे तो ओवरऑल लॉन्ग टर्म में profitable हो पाएंगे। कुछ सीखने को मिला होगा इस तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, और कोई और डाउट हो, कोई मन में भावना आए तो प्लीज मुझसे पूछिएगा, मैं बताने की कोशिश करूंगा अपने आइडिया के अकॉर्डिंग, अपने माइंडसेट के अकॉर्डिंग। हो सकता है आपको सही लगे, हो सकता है आपको गलत लगे। अगर गलत लगता भी है तो वो आपकी राय है एंड आई रिस्पेक्ट दैट. आपकी अपनी राय हो सकती है, आप रशिया यूक्रेन के वॉर को देख के ट्रेड ले सकते हैं, लीजिए आप, उसमें मुझे परेशानी नहीं, मैं नहीं लेता हूं। मैं ये नहीं कह रहा हूं कि आप गलत हैं, आप बिल्कुल लीजिए, उससे अगर आपका प्रॉफिट हो रहा है तो most important point is profit making. अगर उससे प्रॉफिट हो रहा है तो प्रॉफिट बनाते रहिए। अगर अच्छा लगा होगा इस तो प्लीज सब्सक्राइब कर लीजिएगा। धन्यवाद।